अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ muglai paratha की रेसिपी। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है ये, बहुत ही अच्छा लगता है इसका टेस्ट। क्रिस्पी होता है और अंदर से सॉफ्ट होता है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर मैंने muglai paratha बनाया है। स्टफिंग भी कितना अच्छा है इसमें और बहुत ही आसान भी है ये बनाना। तो चलो हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं लिया है मैंने दो कटोरी मैदा और हम इसका डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसमें ऐड कर दिया है नमक और उसके बाद यहाँ पर मैं मोयन के लिए ऑयल ले रही हूँ। तीन चम्मच जो टीस्पून होता है वही मैंने ऑयल लिया है यहाँ पर, ताकि मोयन हमारा अच्छा रहेगा तो वो भी पराठे भी हमारे क्रिस्पी बनेंगे। मोयन को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथों से हम अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे, मैदा और जो तेल है उसे अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है इसे। अब हम यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका एक डो तैयार करेंगे। आटा हम गूंद लेंगे अब यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके। डो हमारा जितना ही सॉफ्ट रहेगा पराठे बनाने में हमें उतनी ही आसानी रहेगी और उतना ही पतला पराठा हमारा बेला जाएगा। हाथों में अगर आटा आपके चिपकता है तो हम इसमें थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे हाथ में और फिर इसको गूंद लेंगे। जैसे हम आटा गूंदते हैं ना, बस उसी तरीके से इसको हम आटा तैयार कर लेंगे। मैदे का आटा गूंदने में थोड़ी दिक्कत होती है, हाथों में बहुत लगता है, तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा सा ऑयल लेकर हम इसे गूंद लेंगे। आटा हमारा गूंद गया है। अब यहाँ पर मैं इसके ऊपर ऑयल लगा दूँगी ताकि ये और सॉफ्ट हो जाए। अब इसको ढककर हम रख देंगे। आटा हमारा सॉफ्ट होने में दस मिनट लगेगा उसको सेट होने में। इतने में हम यहाँ पर मसाला बना लेते हैं। कढ़ाई ली है मैंने और उसके अंदर मैंने यहाँ पर कीमा ऐड कर दिया है। मटन का कीमा होता है वो मैंने यहाँ पर लिया है ढाई सौ ग्राम। आप चाहें तो अपने हिसाब से कोई भी कीमा ले सकते हैं। हम तो मटन ही खाते हैं ना, इसलिए यही वाला कीमा ऐड किया है मैंने। इसका अब हम पानी तोड़ लेंगे, जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो, और उसके बाद यहाँ पर हम इसमें एक उबाल लेने के लिए रखेंगे। पहले इसका सारा पानी टूट जाएगा तो उसके बाद ही हम यहाँ पर एक गिलास पानी ऐड करेंगे इसमें और थोड़ा सा नमक ऐड करके हम इसको कुछ देर उबाल लेंगे। उससे क्या होगा कि ये जो हमारा मटन है ये थोड़ा सा गल जाएगा।
पानी यहाँ पर सारा सूख गया और आप देख सकते हैं कि मटन भी हमारा काफ़ी हद तक गल चुका है। बस ऐसा ही हमें चाहिए। मसाला बनाएंगे अब हम। ऑयल लेंगे कढ़ाई में। मैंने वही कढ़ाई ली है, उसमें ऑयल लिया है, उसमें मैंने कड़ी पत्ता ऐड कर दिया है और पुदीना ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर हरी मिर्ची और प्याज भी ऐड कर दी है। यहाँ पर मैंने लिया है हरी प्याज की जो पत्तियाँ होती है ना, वो वो भी मैंने इसमें ऐड कर दी है। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे। इनका कलर चेंज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर मैं इसमें कीमा ऐड कर दूँगी और अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से चला लेंगे हम और इसे मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे कि ये कढ़ाई में लगे नहीं। कुछ देर अब हम इसे भून लेंगे चलाते हुए और उसके बाद यहाँ पर मैं इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। हल्दी पाउडर से इसमें कलर अच्छा आएगा, इसीलिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है लाल मिर्ची पाउडर। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, आपको कितना तीखा पसंद है उतना ही आप ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने इसमें धनिया पत्ती ऐड कर दिया है। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पका लेंगे। कीमा हमारा थोड़ा सा गल चुका था और थोड़ा बहुत यहाँ पर गल जाएगा। लास्ट में मैंने इसमें ऐड कर दिया है ब्लैक पेपर, काली मिर्ची का पाउडर। और अब हम इन सबको मिक्स कर लेंगे। अच्छे से चला लेंगे हम इसे। यहाँ पर मैंने लिए है दो अंडे और इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फेंट लेंगे हम इसे चम्मच की मदद से और फेंट चुका है ये। अब इसमें हम थोड़े से प्याज ऐड कर देंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा हरी मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो। मैंने वहाँ पर हरी मिर्ची और लाल मिर्ची दोनों ऐड कर दिया था, इसलिए यहाँ पर सिर्फ प्याज ऐड किया है। मसाला भी हमारा तैयार हो चुका है और आटा भी हमारा तैयार है। अच्छे से हम एक बार आटे को मिक्स कर लेंगे। ऑयल लगाया था हमने इस पर, उसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसकी लोई बना लेंगे। 300 ग्राम जितना मेरा यहाँ पर मैदा था और उसकी मैंने चार लोई बनाई है। चार परोठे मेरे इससे बन जाएंगे। लोई मैंने तोड़ ली है और अब हम इसको अच्छे से गोल कर देंगे। इस तरीके से हम इसको कर देंगे।
मैदे पर ऑयल है इसलिए वो हमारे हाथों में चिपकेगा नहीं, आसानी से इसका बॉल बन जाएगा। तबीयत मेरी थोड़ी ठीक नहीं है इसलिए थोड़ा सा आवाज़ अभी डाउन ही चल रहा है। तो मौसम ख़राब है बस उसी की वजह से। तो यहाँ पर सारे बॉल मैंने बनाकर रख लिए हैं। आप अपने हिसाब से आपको जितना बड़ा पराठा पसंद है उतना बड़ा बॉल बना सकते हैं। थोड़ा सा सूखा मैदा लेंगे हम और अब इसकी रोटी बेल लेंगे। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से इसकी रोटी बेल रही हूँ। और इस रोटी को मैंने काफ़ी बड़ा बेल लिया है। बिल्कुल पतला हमको बेलना है क्योंकि जितना पतला ये जो रोटी रहेगी उतना ही हमें खाने में अच्छा लगेगा। मसाला इसके ऊपर रखने के बाद मैंने यहाँ पर जो अंडे में प्याज ऐड करके मिक्स किया था वो भी हम इसके ऊपर लगा देंगे। आप देख सकते हैं। इसी तरीके से बीच में मसाला रख देंगे और यहाँ पर हम इसको अब फोल्ड कर देंगे। तो बस इसी तरीके से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। अगर आपको लगे कि आपकी जो रोटी थोड़ी मोटी है तो आप इसको ऐसे स्ट्रेच कर सकते हैं। मैदा है तो ये कितना भी स्ट्रेच हो जाता है। मेरी रोटी यहाँ पर पतली ही थी इसलिए मैंने इसको ज़्यादा स्ट्रेच नहीं किया। और पराठा बन के तैयार है। अब हम इसको ऑयल में फ्राई कर लेंगे। तो एक बड़ा सा तवा लिया है मेरे पास है, बस उसी तवे में आप चाहें तो कढ़ाई में भी इसे फ्राई कर सकते हैं। लेकिन स्ट्रीट में जहाँ पर हम ये मिलते हैं मुगलई पराठे, वहाँ पर इनको बड़े-बड़े तवों में ही फ्राई किया जाता है। और मेरे पास था तो मैंने वही ले लिया। एक साइड से पराठा सीख जाए फिर हम उसको पलट देंगे। चिमटे की मदद से मैंने यहाँ पर पराठे को पलट दिया है। अच्छे से अब इसकी दूसरी साइड भी हम फ्राई होने देंगे। बहुत ही जल्दी बनता है ये पराठा और बहुत ही अच्छा भी लगता है। रमज़ान में बहुत इसे पसंद किया जाता है। आप ऐसे भी बना सकते हैं इसे, क्योंकि कुछ भी चीज़ें अगर हमें खाने का मन हो तो हमें रमज़ान की ज़रूरत नहीं होती। रमज़ान में हम कुछ एक्स्ट्रा ही खा लेते हैं चीज़ें, पर ऐसे भी मन हो जाए तो हम ये सब बना सकते हैं। इसे हम पलटते पलटते फ्राई कर लेंगे। गैस हमारी ज़्यादा ना ही हाई होनी चाहिए, ना ही मीडियम होनी चाहिए। बराबर आंच पर हम इसे फ्राई करेंगे। पराठा हमारा जो पराठे की रोटी है वो जितनी पतली रहेगी उतना ही क्रिस्पी हमारा पराठा बनकर तैयार होगा। तो एक पराठा यहाँ पर हमारा फ्राई हो चुका है। आप देख सकते हैं मैंने कितना अच्छा इसको फ्राई कर दिया है। अब हम इसको निकाल लेंगे।
दूसरा पराठा बनाएँगे, उसके लिए भी हमें रोटी बनाएँगे। जितनी पतली रोटी रहेगी, पराठा उतना ही अच्छा बनेगा। और जिस तरीके से हम इसको फोल्ड करते हैं ना तो वो आपको मसाला और रोटी बिल्कुल बराबर रहेगी। रोटी अगर हमारी मोटी रहेगी तो फिर वो जो हम इसको फोल्ड करेंगे ना तो वो आटा आटा जैसा दिखेगा और वो हमको इसमें चाहिए नहीं। इसलिए आप चाहें बिल्कुल पतली रोटी बेलिएगा। मैदा है, ये स्ट्रेच हो जाता है और इससे बहुत ही पतला भी हो जाता है। आप देख सकते हैं ये रोटी थोड़ी मेरी, मुझे ऐसा लग रहा था कि मोटी मोटी लग रही है। मैंने इसको इस तरीके से खींच खींच कर कर दिया है पतला। दूसरा पराठा भी हमारा बनकर तैयार है, इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। इसी तरीके से सारे पराठे हम फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है। चार परोठे बनाए हैं मैंने यहाँ पर। कीमा का muglai paratha हमारा बनकर तैयार है। तो आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर करना, कमेंट ज़रूर करना और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं इसी तरीके से नई नई रेसिपी आपके साथ शेयर करती रहूँगी और इंशाअल्लाह ये जो पराठे की रेसिपी है वो आपको ज़रूर पसंद आएगी। बहुत ही आसान है, आप ज़रूर बनाएं।